की दीवार होगी तो बिल्कुल स्क्रैच वगैरह हमें हटाना पड़ेगा या फिर थोड़ा थोड़ा खिसकाना पड़ेगा तो उसमें आज मुझे लगता है कि थोड़ा टाइम लग जाएगा।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो मेरा कल का जो व्लॉग था वो यहीं पर रुक गया था क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाता।
तो देखते हैं क्या होता है, फिर बताते हैं आपको।
तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि संडे को मैंने अपने रूम का, तो आज से स्टार्ट होगी मेरे रूम की मेकओवर की तैयारी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लोग लगा रहे हैं निशान, और निशान लगाने के बाद ना इसको बिल्कुल बराबर से काटना होता है हमें, ताकि बिल्कुल दीवार पर बिल्कुल सही जाए और झोल वगैरह ना आए। अगर आप भी अपने रूम को, रूम का मेकओवर करना चाहते हैं और खर्चे से बचना चाहते हैं, सबसे बड़ी बात है खर्चे से, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। हर साल की यही दिक्कत होती है, जहाँ पर ज़्यादा सीलन होती है वहाँ पर ये चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही यूज़ेबल है। आप इसको भी अच्छे से आसानी से लगा सकते हैं और बहुत ही अच्छी है, आपके पैसे भी बचेंगे और आपका टाइम भी बहुत बचेगा। आपने देखा सीलन की वजह से मेरी दीवारें कैसी हो रही थी, है ना, बहुत ही ज़्यादा, और बहुत ही ज़्यादा परेशान भी मैं हो गई थी क्योंकि रेत झड़ता था तो उसका कुछ ना कुछ मुझे करना था। काफ़ी दिनों से कोशिश कर रही थी ऐसी कोई चीज़ मिल जाए जिसमें हमारे पैसे भी बचें और ज़्यादा मेहनत भी ना लगे। तो मुझे इससे अच्छी चीज़ और कोई नहीं लगी है। बहुत ही अच्छी और बहुत ही आसानी से ये चीज़ हमारे लग गई थी और सच में मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी। तो आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी मैं लास्ट में। और इसे मेहनत सच में हम हम लोगों की इतनी मेहनत लगी थी, पूरा दिन लग गया था हमें। और रात के साढ़े ग्यारह बजे हमारा काम ख़त्म हुआ था, सुबह के ग्यारह बजे से लगे लगे। तो इस तरीके से लगाएंगे निशान, और इनका काम था निशान लगाना और मेरा काम था काटना, क्योंकि मैं बराबर काटती हूँ बिल्कुल, क्योंकि भाई स्टिचिंग सीखी है तो इसी काम के लिए तो मतलब कि काम आए ना, इसीलिए क्या, ताकि हम बराबर काट सके। तो यहाँ पर ये लोग लगा रहे निशान और काटने का काम था मेरा, तो बस यही काम था मेरा। और सामान वगैरह निकालने का, क्योंकि ज़्यादा ऊंचाई पे तो मेरा हाथ नहीं जाने का था, है ना। तो बस यहाँ पर ये लोग कर रहे हैं मेहनत, और ये मेहनत ज़रूर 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 रंग लाएगी। आपको लास्ट वीडियो में मैं दिखाऊंगी आपको कि कैसे हुआ मेरे रूम का मेकओवर।
चाय भी तो ज़रूरी है ना। चाय से ही तो मशीन चलेगी। चाय हमारी बन चुकी है।
मैं चुपके चाय बनाऊँ चाय। हटो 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 हटो। आप दहिया खाओगे?
हाँ।
आप दहिया खा लो। निक्की तू भी दलिया ले ले भाई को भी दलिया दे दे।
भाई को दे दिया।
दोनों को दलिया दे दे और आप भी ले लो। चाय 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 चाय।
चाहिए।
चाय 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 चाय।
तो काम करते करते हो गए साढ़े चार या पाँच बज रहे होंगे तो सबको चाहिए थी चाय तो मैंने उधर दे दी सबको चाय बना के, क्योंकि भाई चाय के बिना तो मशीन कैसे चलती है है ना? चाय तो ज़रूरी है। तो शाम का टाइम भी हो गया था और काफ़ी टाइम भी हो गया था हमें काम करते करते। तो मैंने बना के दी चाय और फिर लंच का टाइम हो जाएगा तो देखते हैं आज क्या बनाते हैं, क्या नहीं। लेकिन इसमें तो बहुत ही ज़्यादा मेहनत लग गई थी क्योंकि काफ़ी लंबी दीवारें हैं हमारी, काफ़ी लंबा रूम है ना तो उसमें हमें काफ़ी टाइम लग गया था। तो आप बताना फाइनल लुक आपको कैसा लगा और फिर हमें बेड वगैरह भी खिसकाना है। तो पहले इधर की दीवार करेंगे और फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें खिसकाना है बेड। तो पहले मैंने बेड को खाली किया था, उसके बाद इसमें से सामान निकाला था क्योंकि ऐसे तो खिसकाया नहीं जा रहा था। तो भैया तो चले गए थे किसी काम से और इसमें हम दोनों ही लगे हुए थे बेड वगैरह खिसकाने के लिए, लेकिन जितना मेरे से हो सका मैंने किया। और आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर दोनों मिलकर करेंगे ना तो सच में कमरा क्या हर चीज़ सेट हो सकती है यार। सिर्फ दोनों का साथ चाहिए और इस साथ के बगैर तो कुछ हो ही नहीं सकता है ना सच में। कमेंट्स करके ज़रूर बताना, मेहनत दोनों की लगती है और घर भी दोनों से ही चलता है, एक से घर नहीं चलता। तो यहाँ पर बस यहाँ पर हम लोग कर रहे हैं मेहनत। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, मुझे तो लगता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और यहाँ पर बेड वगैरह लगा लग चुका है, अब मुझे लगाना है ड्रेसिंग टेबल, तो इसको मैं अकेले ही लगा रही हूँ क्योंकि ये भी काफ़ी थक गए थे और ड्रेसिंग टेबल इतना भारी नहीं था। तो बस मैं अपने रूम की कर लेती हूँ सेटिंग, बाकी फाइनल लुक मैं आपको दिखाऊंगी बाद में। I hope कि आपको पसंद आए, पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट्स करके ज़रूर बताना, ठीक है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।